नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। आज मैं बना रही हूँ चावल के आटे से डोसा। तो ये फटाफट से बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। तो यहाँ पर एक कटोरी चावल का आटा ली हूँ और इसमें अब दो हरी मिर्ची काट के डाल दी हूँ, थोड़ा सा धनिया पत्ता और 10-15 करी के पत्ते ली थी, उसको भी काट के इसमें डाल दी हूँ। अब एक प्याज ली थी, उसको बारीक बारीक काट लेना है। अब इसमें मैं एक छोटा चम्मच नमक डाल दी हूँ। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालें। मैं इसमें मसाले वाले चम्मच से एक चम्मच नमक डाली हूँ। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक अच्छा सा पतला सा घोल तैयार कर लेना है। तो पानी डालते समय डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसे हम पतला सा घोल तैयार करेंगे। बस हमें इसको अच्छे से मिलाना है। तो यहाँ पर मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेती हूँ और इसके बाद दो मिनट तक इसको अच्छे से हमें फेंट लेना है। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसको एक ही डायरेक्शन में दो मिनट इस तरह से फेंटना है ताकि इसमें चावल का आटा के गुठलियाँ वगैरह ना रहे, सब अच्छे से मिक्स हो जाए। तो मैं दो मिनट लगभग मिक्स कर ली हूँ और दिखाती हूँ किस तरह का बैटर तैयार की हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल पतला सा घोल तैयार की हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल का आटा ली थी और उसमें दो गिलास पानी डाली हूँ। अब इसको ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। तो आज मैं मसाला डोसा बना रही हूँ, तो उसके लिए यहाँ पर उबले हुए आलू ली हूँ और आलू का मसाला तैयार करेंगे। तो सारे आलू को तोड़कर इस तरह से तैयार कर लेना है और गैस पर एक कढ़ाई गर्म होने दे दी थी। कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देना है और इसके बाद इसमें मैं सरसों का तेल डाली हूँ। जब कढ़ाई गर्म हो जाए तभी तेल डालना है। तेल को भी अच्छे से गर्म होने देना है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो यहाँ पर थोड़ा सा जीरा डाल दी हूँ। जीरा को अच्छे से भूनने देना है। इसके बाद मैं यहाँ पर दो हरी मिर्ची काट के डाल दी हूँ और एक प्याज को इसमें डाल दी हूँ। अब इसको हमें अच्छे से भून लेना है। तो लगभग प्याज को दो मिनट भूनना है। मैं हींग डालना भूल गई थी तो दो पिंच यहाँ पर हींग भी डाल दी हूँ। अब प्याज को मैं यहाँ पर दो मिनट अच्छे से भून लेती हूँ। तो गैस का फ्लेम मीडियम करके प्याज को भून रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज भुन गया है मेरा। तो अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ। अब इसको भी एक से डेढ़ मिनट हमें भून लेना है ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन दूर हो जाए। तो गैस का फ्लेम अब बिल्कुल कम कर दी हूँ। तो लो फ्लेम पर मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन को भी भून ली हूँ, ये भी भून गया है। अब इसमें थोड़े मसाले डाल देते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर। मिर्ची ध्यान से डालें क्योंकि हरी मिर्ची भी इसमें हमने डाली थी, तो अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्ची ना डालें। तो यहाँ पर एक छोटा चम्मच नमक डाल दी हूँ। नमक को अच्छे से मिक्स कर लेना है मसाले में। तो मसाला डालने के बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर दी थी मैं। अब यहाँ पर आलू को डालकर और लगभग दो से तीन मिनट हमें इन मसालों में मिक्स करके अच्छे से भून लेना है। ध्यान रखना है गैस का फ्लेम लो ही रहने देना है, लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेना है। जितने अच्छे से आप मसाला भूनोगे उतना ही टेस्टी डोसा खाने में लगेगा। तो यहाँ पर मैं लगभग दो से तीन मिनट भून ली हूँ। मसाला अच्छे से भून गया है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसमें मैंने दस पंद्रह करी के पत्ते को काट के डाल दी हूँ। करी पत्ता ऑप्शनल है, आप चाहे तो धनिया का पत्ता इसमें इसकी जगह डाल सकते हैं। डोसा बैटर को 10-15 मिनट लगभग हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं ये चावल का आटा था तो इसीलिए नीचे जाके बैठ गया है, पानी ऊपर ऊपर आ गया है। तो इसको अच्छे से मिला लेना है। जितने बार भी आप डोसा बनाएं तो एक डोसा बनाने के बाद जब दूसरा बनाए तो अच्छे से इसको मिक्स करके तभी बनाएं। तो यहाँ पर मैं एक तवा गर्म होने दे दी थी और पूरे तवे पे मैंने रिफाइंड ऑयल लगा दी हूँ। अब इस पर इस घोल को अच्छे से फैला देना है। घोल डालने से पहले आपको अच्छे से मिला भी लेना है और ध्यान रखना है तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए तभी इसको डालें, नहीं तो ये चिपक जाएगा। तो यहाँ पर मैं डाल दी हूँ और इसको अच्छे से फैला ली हूँ। गैस का फ्लेम लो कर देना है, लो फ्लेम पर इसको पकने देना है। तो लगभग तीन मिनट लग जाएंगे इसको पकने में। तो एक तरफ से जब ये पक जाए तो अच्छे से इसको पलट देना है। तो इसको आराम आराम से पलटना है क्योंकि इसमें सिर्फ चावल का आटा है तो ये टूट भी जाएगा बहुत जल्दी। तो इसीलिए इसको आराम आराम से साइड से निकालते हुए और इसको हमें पलटना है। तो नीचे से आपको चेक कर लेना है, जब ये नीचे से अच्छे से पक गया होगा तभी इसको पलटना है, कच्चे में बिल्कुल भी ना पलटे। नीचे से ये पक गया है तो अब इसको पलटूंगी। पलटने से पहले ऊपर से थोड़ा सा इसमें रिफाइंड ऑयल डालकर लगा देना है ताकि दूसरे तरफ भी ये अच्छे से पक जाए और नीचे ना चिपके। तो यहाँ पर आराम से इसको तवे पर से हटा लेना है और इसके बाद इसको जल्दी से पलट देना है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा डोसा बनके तैयार हो गया है और ये काफ़ी क्रिस्पी बनके तैयार हुआ है। दूसरे तरफ से भी इसको अच्छे से पका ली हूँ मैं, अब उसको भी पलट दी हूँ। तो दूसरे तरफ से भी देख सकते हैं कितना बढ़िया सा लग रहा है दिखने में। अब इसके ऊपर ये आलू का जो मसाला तैयार की थी तो उसको अब फैला देना है। तो बीच में ही मैं मसाला डालूंगी क्योंकि पूरा फैलाने के बाद डोसा सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आलू को अच्छे से डाल दी हूँ। अब इसमें कुछ भी नहीं डालना है, इसको बस दोनों तरफ से मोड़ देना है। और इसको अब आप हरे धनिए की चटनी या फिर किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। मूंगफली की चटनी के साथ तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार आप इस डोसे को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है आज की मेरी ये रेसिपी। और ये फटाफट से बन के तैयार भी हो जाता है, बहुत ही कम मेहनत में टेस्टी सा नाश्ता। जब भी खाने का मन हो तो एक बार इस डोसे को ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब मिलती हूँ आप सबसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.